बच्चों कोई चीटिंग नहीं करेगा सब अपना अपना पेपर देंगे अरे यार आज तो जो परके आये वह फस आई नहीं है जबकि हम सुभा सुभा उटके भी पर रहे थे कोई कुशिचन मिल रहा है जौале पर्क आइकते सब अलग आologically से कुछ था इतना चीज नहीं फसता है जो पर्क में पढ सकता है को अरे कहा है जो पर्क के लोलज यह चिट हैं, छोंस पर्क आई हो फसा इतोंexpl़ करते अहे हैं कहाहा है अहें, पॉल के वा पर्क नहीं हैं पर अम्मीन को फसा दिये थे तुम चुम्राओ अपने पर्ली ख़ता नहीं उल्टा सिधा आइडिया देता है और फिर फिर जाते दो पर्ण और खुरापादी दिमाग चलता तुम्हेरा सत्क जैसा खालि फसाने में तुम्हें आकल चलता है पढ़ने में तना अकल लगा होते आप ज्यादा बोलते हैं, चिटिंग कीजिएगा ना आज, तो टीचर से कंप्लेंड कर देंगे, ज्यादा बोलते हैं मेरे सामने, आरे दंकी किसको देता है, तुम पढ़ाई करके है, जैसे लगता है, अपने चिटिंग करेगा ना तब हम भी बताएंगे, आगे पीछे अग हम जो परके है वो आया ही नहीं है, आरे तो भाईया जो आया है वो परके आना चाहिए था ना, आरे हमको पता होता कि यह आएगा तो परक ही नहीं आते, हमको पता ही नहीं था, कुछ नहीं आता हमको, आरे भाईया इतना गया गुजरा तो हम भी नहीं है, हमको भी कुछ आ यह बहता लग है कि नंबर काता बस ऐसे मेरे पास एक आइडिया भी आ कीजिएगा कौन सा इडिया तुमने पास अप मेरा एक्जाम देदीजी, हम आपका एक्जाम देदेंगे आरे, तुमको मेरे सकल पे बुडबक दिखरा लिखा हुआ नई, देख तो नहीं रहा भुए, कहीं आप है क्या कहीं आपका नाम बुर्बक तो नहीं है आरे, बुर्बक तुमारा नाम होगा, समझा इतना ही ध्यान अगर अपना पराई में दिया होते तो अज अपने स सब लिख लेते हैं ना तुम इतना घ्यानी ओं तुम अपना ध्यान कए नीढ पराई पर तुम काइна हुढ बाठे वे weight तुमको देखे प्यार करता है कोई दू क्लास में परता नहीं करता है अपना पेपर दो चुपचाप से अगली बार देखा बात करते हुए तो तुम्हारी कॉपी फार दूगी क्या समझ में आया भाईया हमको बले ते फार देंगे मैं आपका कॉपी फार देगी अरे तुम चुप करके अपना एक्जाम दो जादा नहीं बोलो पागल बच्चा कहां से बैट गया भीज में अरे रूसी तुमको एक नमबर का उंसर आता है क्या हां आता है अरे अच्छा दीधी को आता है तो अपना कॉपी में लिखी है इनको बताने का जरूत नहीं नहीं तो हम केप्लेंच कर देंगे अरे हाँ हाँ बाबू मैं उसको कहा बता रही हूँ इतू अपना ही लिग रही हूँ टीचर को मत बताना ए गोरा कड़ू डिस्टब मत करो नहीं तो तुम्हारे चकर में मैं भी फ़स जाऊंगी अरे ये लरका तुम ज़्यादा बोल रहा है तुम्हें चेकर में भूम को नहीं बताई तुम को निभारी परेगा बैठा है ना शांती से हम भी तुमको कुछ नहीं लिखने देंगे उन्हाई किसी पूछने देंगे समझा अरे तुम नहीं लिखने दीजे भाईया हम लिख अरे लोंडा है तुम पिछला क्लास में क्या बोला धड़े कि हमना निकर खोलेगा चुप चाप से हम दोरों को लिखने दो चीट करके अगर नहीं दिया तो तुम क्लास से बाहर जाएगा ना तो तुम्हें क्या-क्या खोलेंगे ओ फिर सब लोग देखेगा समझा इसलिए काला कलूटा कहीं का बच्चे को धंका रहा है कि चीट करने दो तुम्हारी इतनी हिम्मत तुम मेरी क्लास में चीट करोगे मिस डेंडी की क्लास में कि आठे क्या किया लड़का यह लड़का क्लास में चीट कर रहा था और बच् को धंका रहा था कि अनुट टूम को भी आज चीट नहीं कर रहा है अगर तुम कर रहा तो तुम को भी आज निका लेंगे क्लर क्लास से बाहर है हम नहीं कह रहे हैं थे तुम तुम श्कूल से भार निकालें गुंड़ा बनेगा धक्लास में दिखाते ऐं हम कर दिया दता certificate को और बताते हैं तोब जास restrictions को और बताते हैं आपका बचुणा यह तो सही में बहुत टेटिया है, और बहुत चलाक है, इससे समबल करेना परेगा, अब काला कदु का क्या होगा, पापा को जब फोन जाएगा तो, आज तो टीचर गुस्ता में लग रहा है, इसको निकालना दे स्कूल से, इस साला यहां बैठा है तो हमको चीटिंग करने तो देगा नहीं, हमको आप वाश्रूम जाना परेगा, वहीं जाके चीट निकाल के देखना परेगा, मैम, क्या हम वाश्रूम जा सकते हैं? अरे, इंग्लिश में बोलो, हिंदी में क्यों बोल रहे हो? अरे, मैम, पेपर भी तो हिंदी का है, हिंदी का एक्जाम ले सकते हैं आप लोग, हिंदी में बात कहने क्यों मना करते हैं तब चुप रहो, जादा बोलते हो, अपने चीटर भाई की तरह, चले जाओ अरे, भाईया, इतना जल्दी निकल गया, बड़ा भाई क्लास से निकल गया, और उसका हालत देखे, आपका पिसाम निकल गया अभी तो हम आपको कुछ किये भी नहीं, पहले ही डर गए अरे, चुप रहा तुम, जादा बोलेगा नहीं, नहीं तो हम अभी मारेंगे तुमका पकर के कोई नहीं बचाएगा अरे, आप देखिए, हम आपको कैसे फसाते हैं, आपको कोई नहीं बचाएगा फिर मैम, ये भाईया को वाश्रूम नहीं जाने दीजिए ये भाईया चीट लेके आए है, कह रहे थे वाश्रूम में जाके चीट करेंगे, वाश्रूम में छुपा के आ गए है आपके लिए कह रहे थे, ये मैम तो पागल है, खरूस एक नमबर की, चीट करने दे ही ने रही है बाद में फेल कर देगी, कहेगी काई नहीं लिखा एक्जाम में कुछ भी, चीट करने देगी तब ने लिखेंगे जो पर के आयते वो आया ही नहीं है, तो चीट करना परेगा न, इसलिए वाश्रूम होके आते है, ऐसे ऐसे बोल रहे थे अरे नहीं नहीं बैम, यह जूट बोल रहा है, एक नमबर का जूटा लड़का है, अपने उसको कुछ याद नहीं है, तब से दिमाग खा रहा है अरे चुप रहो, तुम भी अपने बड़े भाई की तरह ही चीटर हो, मेरे सामने बच्चे को धमका रहे हो, जैसे काला कदू धमका रहा था कोई जरूरत नहीं है वाश्रूम जाने की, चुप चाप से बैट के एक्जाम दो, और खबरदार, जो चीट किया अगर मैंने चीटिंग करते वे तुम्हें पकड़ लिया, तो फिर ये मिस डेंडी तुम्हें इतना डंडा मारेगी, इतना डंडा मारेगी, कि चीटिंग करना भूल जाओगे चलो एक्जाम दो, चीटा लड़का यो भाईया, समझ में आया अपना अकाद आपको मेरे सामने ज़्यादा होसियार बनने का ज़रत नहीं है, नहीं तो दो मिनट में सब को जमीन पे लेके आ जाते हैं, समझे अरे तुम चुप पर के रहो, बहुत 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 है अपना एक्जाम दो, अब देखो लो बेटा, तुम एक्जाम में अगर चीट किया और किसी दे पूछा तो अब हम कंप्लेंड करेंगे बले अब हम फेल हो तो हो, अब हम तुम का भी एक्जाम नहीं देने देंगे गोला कदू से पंगाली है ना तुम, देखो अब तुमको हम कई से सीधा करते है अभी तक हम तुम से सीधा मूँ से बात कर रहे थे ना, अब अपना उंगली टेरा करेंगे तर समझ में आएगा तुम मेरा अब इगो हर्ट कर दिया है, अब देखो बेटा, तुमको कहा कहा हर्ट होगा मैम, पीछे वाले भाईया फिल से टोपा को धमका रहे है तुमको अभी समझाए, तुमको समझ नहीं आया, तुमको भी जाना है क्या, प्रिंस्पल के पास अरे, नहीं, नहीं मैडम, हम कुछ नहीं किये, यही लग काम से तबसे बाहस कर रहा है, उल्टा सीदा बोल रहा है, आप इसको समझाए कि हमसे बात न करे चुप रहा हो तुम, और तुम से रो टोपा, तुम भी अपना एक्जान दो, तुम भी कोई शरीफ नहीं हो, सब पता है मुझे अरे मैम, तो आप भी कौन सी शरीफ है, भुगरा सर मेरे मामा यहीं को सब बताते हैं आपके बारे में अरे चुप करके एक्जान दो अपना, जादा इधर-धर की बात करने की जरुद नहीं है औरे ये लड़का तो बहुत चलाक है, मैम को भी पता नहीं कह धमका रहा है मैम भी डर गई, उसको कुछ नहीं कही, हम लोग के उपर तो काफी चिला रही है जरूर ये कोई सीक्रेट जानता है मैम का, तभी धमका रहा है, ये बहुत चलाक है बच्चा तभी ये नकाला कड्यों को दो-दो बार फसा दिया है, हमको इसके साथ जान पैचान बनाना परेगा ताकि हम पता कर सके, या कि जानता कि मैम के बारे में, फिर हम भी मैम को दमकाएंगे, वहम को चिटिंग करने देगी अरे बबू, ऐसा क्या जानता है तुम मैम के बारे में, जो मैम तुमको कुछ नहीं बोले? यह भाईया, आपको क्यों जानना है, आप भी मैम को धमकाना चाहते हैं क्या? और बड़ा प्यार से हमसे बात कर रहे है, अभी तक तो आपका गर्मी चल रहा था सरीर में यह, दोस्ती करना है क्या? अरे हाँ हाँ, करना है दोस्ती तो पिर मेरा एक्जाम दीजिएगा आप, हम आपका दे देते हैं आरे नहीं नहीं, वो नहीं करना है, वो टीचर देख लेगा तो फिर हमको भी निकाल देगा इसकूल से, वो नहीं करेंगे तुम अपना चिटिंग करो हम अपना चिटिंग करेंगे तुमको जिससे पूचना है तुम मुझर कोई एक दूसरे को नहीं टोकेगा जब भी हम लोग एक्जाम में साथ में बढ़ेंगे क्योंकि मेरे पापा हमको सिखाए है समझदार के साथ हमेशा दोस्त बन के रहो दुश्मनी में फाइदा नहीं है और तूम हमको समझदार लग रहे हो इस बात को समझने में आप बहुत देर लगा दिये भाया कि हम समझदार है लगता आप ना समझ है खै चलिए कोई बात नहीं हमरे साथ रहिएगा तो आपका भी समझदारी बहुर जाएगा कास काला कदू भाईया का भी समझदारी इतना ही होता तो हमसे उलजते नहीं खै छोड़िए उसा बात अरे तुम्हारा समझदारी तो हम निकालेंगे बेटा तुमसे दोस्ती इसलिए निकार है कि तुमसे हम डर गया है अभी तुमको अपना काम निकालना है और काम निकालने के समय गदा को भी बाप बनाना पड़ता है और जब काम निकल जागा ना तुमारा पीछे में तेना जोर से लत मरेंगे ना तरब तुमको समझ में आएगा कि इस समझदारी मूठ चलाने को नहीं कहते है और जो हमरे पास है और यह लड़का को भी नहीं छोड़ेंगे जो आगे बाइठा है यह भी इसका वरा साथ दे रहा था मैडम को कंप्लेंट कर दिया इसको भी बताएंगे हम कि गोरा कदु क्या चीज है इस टोपा को तो पूरा टोपा ही निकाल देंगे लेकिन काला कदु क कदु के साथ क्या हो रहा होगा पापा को पूर्ण गया होगा अभी तक आया नहीं है तो दोस्तों अगर आपको जानना है हम कई से अपना काम निकालते हैं और कई से इसको पिछे में लात मारते हैं तो कदु जग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कॉमेंट करके बताए कई से इस लरका को ठीक करें और कई से चिटिंग करके हम एक्जाम जम को काई की कुछ नहीं आता है पास भी होना है ना और काला कदु के साथ क्या होगा कामेंट करके बताएए और वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा शेयर कीजिए धन्यवाद